जै जिनेंद्र अपने मंगलाचरण करी अने समय सार्नों साध्या सरू करिये शिये में पूलाचरण करु़ण आ कि जिनेड़े शिये शिये व्यायंद्र अनman उलाचरण क我 से खायाद से नागनाちゃん नम्रोट कुलकंगारियो व्जें दर्वोष नम्रोट समय स्था गारेक्तु स्वान नंबुध्या चस्था स्थेचि गो तवाई बन्वायां चिनुराणा भिगा अवनियो भष्हामी जाकार्टी समय सार भगवान कुंकुंधाचारेवेचि समय सार तथा भगवान अम्रुद चंद्राचारवेची दात्मख्याती टिका येनों आपने स्वाध्याई गरी रहाची है येमा करता कर्मदिकारनी गाथा 126 सुधी स्वाध्याई थयोचे अवे आगल ये याँ कहेचे कि ग्नान में भावती सुम थायेचे अगनान में भावती सुम थायेचे ते हवे कहेचे अगाव 126 मी गाथा मां एमायूने कि ग्नानी ना भाव चे ते ग्नान में चे अगनानी ना भाव चे ते अगनान में चे एकले हवे ये आगल वाद करेचे कि ग्णान में भावती सुन्थाए और अग्णान में भावती सुन्थाए तो गाथा 117 अग्णान मयो भावो ग्णानी नह करोती तेन कर्माण ग्णान मयो ग्णानी नस्तु न करोती तस्मात्तु कर्माणि उजी रादी मां गाथा लईए अग्णान मये अग्णानी नो तेथी करे ते कर्मने पण ग्णान मये छे ग्णानी नो तेथी करे नहीं कर्मने गाथान अर्थमाईया कैचे के अग्णानी ने अग्णान मय भाव छे तेन कर्माणी करोती तेथी अग्णानी कर्मोंने करे छे ग्णानी ने तो ग्णान मय तस्मात्तु कर्माणी न करोती इटले के ग्णानी ने तो ग्णान मय भाव छे तेथी ग्णानी कर्मोंने करतो न थी अग्नानी ना भाव अग्नान मैं एम 126 मी गाथा मा कईू अने ग्नानी ना भाव अग्नान मैं एकले हवे ए अग्नान मैं भाव अने ग्नान भाव अहिया विशेशता थी आपनने तमझावे छे अग्नानी ने जे अग्नान में भाव छे इतो कर्म बंधनू कारण छे अग्नान में भाव छे तेथी अग्नानी कर्म ने करे छे अने ग्नानी ने तो ग्नान में भाव छे तेथी ते कर्म ने करतो नती जड कर्मनी यहाँ वाद नथी जड कर्मने तो ग्नानी के अग्नानी वेमाँ थी कोई करता नथी कैमके ए पुद्द गल छे औने पुद्द गल ना कारियों चेतन करी सके नहीं ए वाद अगाओ आवी गई छे इतले अहिया जे वाद छे ते भाव कर्मनी वाद छे अहिया जे वाद करी ते भाव कर्मनी इतले अग्नानी ना जे भाव छे अग्नानी ना भाव जे वाचे एवा भावनों एक करता थाए छे इतले अने आस्रव अने बंद पड़े छे तो ये भाव बंदनी वाद करी छे अग्नानी अग्नान में भाव ने लिधे थे इने केमके इने स्वाव ने पर्णू भेद ग्नान न थी एटले अग्नान में भाव वर्ते छे ते थी अग्नानी कर्मों ने करे छे एटले भाव कर्मों बांधे छे अने ग्णानी ने तो स्वोपर्णों विवेक वर्ते छे एनी द्रष्टी तो स्वरुप बनी रही छे इटले एना भाव छे ते ग्णान में छे अनि एवा ग्णान में भाव छे तो एवा भाव बंद करतो नथी इवा कर्मना बंद एने थता न थी टिका मा एनी स्पस्ता आपता अम्रुत्चंद्राचारे बगवान कहे छे कि अग्नानी ने सम्यक प्रकारे स्वपर्णो विवेक नहीं होवाने लिदे बिन आत्मानी ख्याती अत्यंत अस्त थाई गई होवा थी अग्नान मैं भावज होए छे अने ते होवा थी स्वपर्णा एकत्वना अध्यास्न लिदे ग्नान मात्र एवा पोता मा थी एटलिके आत्मस्वरुप मा थी इप्रष्ट थेलो पर एवा राग द्वेश साथे एक थाईने जेने अहमकार प्रवर्थ्यों छे एवा पोते आ हुँ खरेखर रागी चूँ द्वेशी चूँ अर्थात हुँ राग करू चूँ द्वेश करू चूँ एम एम मानतो थको रागी अने द्वेशी थाई छे अने तेथी अग्नानमे भावने लिदे अग्नानी पोताने पर एवा राग द्वेश रूप कर्तो थको भाव कर्मोंने करेचे अग्नानी ने सम्यक प्रकारे स्वपर्नो विवेक न थी एने विवेक नथी, के वो विवेक नथी स्वा ने पर्णों अवे स्वा ने पर्णों एने विवेक नथी येम कहिए तो तो पछी एनो अर्थ तो येवो थाए के एने क्यारे पुर्षात नहीं करे हो हो है स्वा सुचे ने पर सुचे जानी ज़ने जोए दर्ममार्ग माई प्रवर्त्योज नहीं होए मनुष्य थयोचे तो कैंक तो पुन्यकरी नावे उसे न इस्प्रि सम्यक सब्द मुखी अने या जनावू ये छे के इने स्वा अने पर नी खबर पड़ी होए कदाच एने द्रव्यत्रुतन अभ्यास करे उल्ये पर उतज होए tha स्वा नावद वन पर और कोने केवा येना सबंधी विजाओने भणावे पण होए पन सम्यक प्रकारे स्वा परनो विवेक नहीं सम्यक प्रकार एटले अनुभव सहीत एने स्व अने पर्णो विवेक न थी सम्यक प्रकार एन थी एकले के एने मात्र ए महाईती रुपे चे स्व अने पर पण एवो एने अनुभव न थी के हुँ आ स्व आ बदा पर्थी जुदो यू एुओ इनन अनुभव न थी, इतले पचि ये स्व अने पर्ण विवेक न थी, ॹेम क्यवामा आग、 अज़ानीने स्व अने पर्ण विवेक न थी, पोटे बगवान आत्मा स्व कें ऌँ चे, पोटे नाता दृσ्ठा चे, त्रिकाल गनायक चे, ये कहीं करवा वालो नथी ए परना कार्यों करतो नथी पर साथे ए एक रुपता करतो नथी एटले पर एवुँ आ सरीर जे पुदगल छे एनी साथे एने एकत्वना भाव जो अग्नानी छे तो होए अने ग्नानी छे तो न होए आ पर एवुँ शरीर एनी साथे एकत्वना भाव जो एक रुपता एने पोतानू मानू पोता पणे मानी अने बदा कार्यों थता होए बदी मान्यता उस रद्धावो वर्तती होए तो एने एम केवा मावे के एने स्ववपर नी एकता नो अध्यवसाए छे एते स्ववपर ना एकत्वना अध्यास ने लिधे एने खरेखर ग्नान न थी ए मात्र माहीती रुपे जाने छे अने माहीती रुपे जाने छे एतले एती तो कहीं एने अर्थ सर्तो न थी सम्यत प्रकारे स्वव पर्णों विवेक यां तो एम केवुँ छे स्वव ने पर्णों विवेक केवो होई गनानी नों केवो होई इतो पोते पोताना स्वरुपने जाने छे, जेवू छे, तेवू जाने छे, मात्र ग्नायक ग्नायक छे, एवू जाने छे, एटले एने पर साथे नो पोतानों सबंद केवो छे, एस पस्ट छे, पर मात्र एनू ग्ने छे, स्वथी जुदू, जे कहीं छे, ए बदू ग्ने मात रचे, पोताना ग्नानमा जणाये छे, बस एटलूज, एथी विशेश एनी साथे एने कोई सबंद न थी, एवी जेनी द्रश्टी वर्ते छे, एवो एग्नानी, पोताना स्वरुपनू लक्स रहे छे, द्रश्टी त्याज रहे छे, अने एक वखत अनुबव थयो छे, एटल सब्सक्राइज पोताने एक वकत अनुबबव baked छे, एटले हवे एवारे वारे वारे जुदू करवानी जरूर पड़ती नती, जे वोचे, ते वोज पोताने एवक्ते पन स्रद्द्य चे, अनुबवए छे, एमाँ बीजा प्रकारे कोई वात छे जने, एटले साथे रहेल आ शरीर आत्मानी साथे रहलू आ शरीर एनी साथे एने एक रूपता नथी एनी साथे एने ममत्वना भाव नथी एकले ए स्वाथी जुदू एने जाने चे देखे चे एम एने एवो अध्यवसाए नथी श्वपुर्णी एक रूपतार नो अध्यवसाए ज्णानी नहें होतो नथी जारे अग्नानी ने भाव तो अग्नान मैं छे एने सम्यक प्रकारे अची श्ववने पर्णो विवेक थयो नथी एकले आत्मागनान थयू नथी बेद गनान थयू नथी स्वव अने पर्ने एने बिन जानिव नथी अनुभव नथी इतले बिन आत्मानी प्रसिद्धी एने तो थाई ज नथी बिन आत्मानी प्रसिद्दी एने थाई जन थी कि आ भगवान आत्मा हुँँँँँँ एवो एने हजी अनुगव थयोज नती एटले यहां केछे के सो अने पर्णो विवेक सम्यक प्रकारे नती थेथी एने बिन आत्मानी ख्याती अत्यंत अस्त थाई गयी छे आत्मानी प्रशिद्धी एने अस्त थेईगी छे प्रशिद्धी अस्त थेईछे आत्मा तो एवन एवत त्यां पड़ेऊचे अने एने अस्त थेईछे एने स्वरुपनू लक्ष नथी करिऊ एटले एनी प्रशिद्धी एने माटे अस्त थे एने इंद्रिये द्वारा ग्नान करवूँछे अने अत्ति इंद्रिये पणे वगवान आत्माने जानवो नती एटले एने ए अस्त थेवूँछे पण वगवान आत्मा तो त्रिकाल एवो ने एवो ग्नायक विराजे छे एटले एवो अग्नानी जेने स्व और पर्णो विवेक सम्यप प्रकारे नती और एने लिदे एने बदा थी जुदो भिन आत्मा ख्यालमा आयो नती और दर्शन थयो नती एटले एनी प्रसिद्धी नती एटले एनी ख्याती नती एटले एम केछे के एवी ख्याती अत्यंत अर्ष्ट थई गई होवा थी अग्नान मैं भावज होए छे अग्नान मैं भावज होए छे अने ते होता ते होवा थी इवा अग्नान भाव होवा थी स्व पर्ना एकत्वना अध्यासने लिदे ईकत्वकोनी वच्चे, स्वा अने परनी वच्चे एमज एने स्रद्धार है एने दरेक समय इस स्वा अने पर बे भेगूज एक रुपेज लागे सरीर नी साथे जे पोते पोताने जाने पोताना अस्तित्वने शरीर थी जुदू ये अनुभव तो ज न थी, एने ये वो विकल्प पन होए नहीं, विचार तो ज न थी, जारे जारे ये कही पन प्रवुत्ती करे, जारे जारे विकल्प करे, जारे जारे वात करे, जारे जारे लखान करे, कही पन करे, दरेक समय ए शरीर साथे पोते रहो चो एवो ये पोतान पोटानू स्वरूप माने शरीरbür थी भिन्द पोटानू स्वरूप छे एम एने नती लिए थरेक वकते हुं-केता ईने सरीर और पोटे आत्मा बनने भेगा वन्धा स्भदत छेए वाइड्य एवो अज्यवसायी छे, इतले स्वावपर ना एकत्वना अध्यास नेलिदे, जणान मात्र एवा पोता माती इतले आत्म स्वरुप माती ब्रश्ट थेलो, जो पोताना स्वरुप मां थी ब्रष्ट न थयो होए तो जे पोतानू न थी एवुं आ सरीर एनी साथे एने एकत्व होई ने ए आत्मा मां थी पोताना स्वरुप मां थी च्यूत थयो चे त्यां थी बहर निकले चे त्यां थी ब्रष्ट थयो चे एटले एने, पर्नी साथे एकत्व ना भाव रहा छे, शरीर साथे एकत्व छे एटले एवो हद्डि vegetables आये छे पूता माथी ए बहार निकली गयो छे ब्रस्ट थेयो ब्रस्ट थेयो एटले जे सुद्ध निर्मण स्वरूप चे जे वो सभाव चे इवा सभाव भावने छोडी ने ए बहार निकले ओचे इटले ए ब्रस्ट थेयो छे पूता माथी आत्मस्वरूप मां थी पूतानू स्वरूप ग्नाण स्वरूप चे इवा flush ग्नाण स्वरूप भगव हो आत्माने जेने जान्यों नथी अनुग्यव नती वही बधानी आज दसा छे मात्र अभ्यास करिये, पंडिताई करिये, एटले कि आत्मा मा जवाय एम न थी, यहनी पाचल पुरुशार्थ बराबर करवा पड़े एग पुरुशार्थ पहला क्यारे ना करवा, एवो अपुर्व पुरुशार्थ थाए, तो सम्यक दर्शन थाए स्वनओ अनुबव थाए, श्वानु बूती थाए, एकले अनुबव सईत सम्यक दर्शन प्रगट करवा पुरुवे क्यारे न थी करे ओ एवो अपुर्व पुरुशार्थ करवा पड़े एवो अपर्व पुर्षात जेने नती थे ओ एवो आ अगनानी स्वा और परने बेगा करी नाखे छे एक रूप करी नाखे छे पोते स्वा छे ये ना ती विजु बदू बिन्न छे एनी बिन्नताने समझ तो नती विभाव भाव विकारी भाव सूब भाव के असुब भाव साथे एने एक रूपता थाएछे देव पड़ नती नारकी पड़ नती तिर्येंच पड़ नती तू एकिंद्रे पड़ नती तू भगवार आत्मा छो आत्मा ने क्या परियाए छे आ बदी जे गती छे बदी आत्मा ने होए आत्मा ने तो सुद्ध परियाए छे ये तो सिद्ध समान छे येने आवी कोई परियाए नथी आवी कोई गती नथी आत्माने तो एक मात्र सुध परियाय , शिदनी परियाय होए , वीजी कोई परियाय होए नहीं , पड़ आतो यहने जानियू नथी , एकले पोटाना गनान सभावन्य जानतो नती , एकले श्वाव परनू , जुधापणू , व्याने अंुबव मा आवयू नती , स्वाथी विज्यू बदू भिन्न जुदू छे एवो यहने अनुबव नती एकले स्वाथी ए विखुटो पड़ी गयो छे जेम बालक पोता ना घहरे थी जुदो पड़ी गयो एने क्या दूर चाले गयो गयो ए वी रिते आा आत्मा उताना स्वरुप थी स्वभाव भाव दूर चाल्यों गयो छे, छुटो पड़ी गयो छे, औने छुटो पड़ी ने क्या भटके छे, तो कि बाहर मा पर पदार्थो साथे पोते विभाव भाव रुपे जोडाये छे, रागद्वेश साथे एक थई, औने वर्ते छे, प्रस्ट थईलो एवो एपर एवा परिणाम होई नि, भगवान आत्माने रागद्वेश ना परिणाम ना होई, रागद्वेश साथे एक रुपता ना होई, इतो विकारिक भाव छे, एक्षणिक भाव छे परियाये मां छे, इद्रव्यमा न थी, पोते भगवान आत्मा त्रिकालक नायग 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 अ एवा भगवान आत्मानों ख्याल नहीं करता ए पर्ना लक्षे थत्ता जे सुभा सुभ भाव चे रागद्विश्ना भाव चे एनी साथे एक रूपता करी अने अहंकार करे चे कि आ हुँँचू आ में करीू हुँँ आओ रागी चूँँ के हुँँ आओ द्विश्नी साथे एक ठाईने जेने अहंकार प्रवर्त्यों छे एवा उते आहुँ खरेखर रागी चूँँ द्वेशी चूँँ अर्थानत हुँ राग करूँ चूँँ शुब भाव करूँ चूँ ए बाव मारा चे एवी द्वेश्ना राग ना बधा भाव करा वालो हुँ प्रमाद ने कारणे अत्वाता उंधा पुरुशार्थ ने कारणे थाई रहुँ छे इमारू स्वरुप नती उं बगवान आत्मा अना थी तद्दन जुदो बिन चुँँ तेनके अनुभव छे ने एटले ग्नानी ने एवो भाव है अने अग्नानी ने अनुभव नती एट एकले जेवा भाव ठाये छे स्वभाव भाव ने छोडी ने जेक जे भाव ठाये छे ए बधा भावे पोते थाई जाये छे ए भाव मारा छे एन ए भावे हुँँचुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ श्वरुपनों आश्वात जेने चाख्यों नती के आश्वरुपमा जये एने जे भाव अए तो आवो भाव होए, शुद्ध भाव, निर्मल भाव आवो होए, एनु जेने ग्नान नती एवो, अनुबव नती ए विचारों सुन करे, जे भाव था ए बदा भाव पोता ना मान सभाव भाव सिवाईना अन्य भाव, विकारी भाव, विभाव भाव, सुबा शुब भाव, बदा पोता ना माने, जेने जोईू नती ए सुन करे, जे गयोज नती जग्याए, ए पछी गमेते वस्तु उपर एनो आरोप करी, ने एने पो ये रिते माने, आतो एना जे भी ब तो पची गमेते वू बॉक्स लई जी ने बतावी, एने कई एक आर टीवी, तो का आर टीवी, एने क्या जोईू छे, एने क्या अनू भव छे, एने तो अनू भव नती, अपड़े एक उधारन बारम बार लई ये शी, ने के एक टीवी विशे नू आदी वासी ने जंगल जाए, इने आपड़े खुब नान आपिये, बदू आपिये, अपन टीवी बतावीये नहीं, अने पची कोई ये वक्त जो जाए, और कोई विजू काच नू बॉक्स बतावी दे ने क्या आ टीवी तो बिचारो सूं करशे, आ भवाई, बिजू सूं करवान होता, पड़े एने जो एक वकट टीवी नो अनुबव थाए, तमें एने तमारे गेरे लईयाओ, और रिमोट आत्मा आपिये ने पासे टीवी चालू कराओ, चैनल बदलाओ, वोल्यूम बजारो, गटाडो, कलर वधारो, अने पची जूओ, एने जे अनुबव थाए, छे लई ने पची अनुबव थाए, पड़ एक वकट अनुबव थाए, पचीती तमें एने छेतरी नहीं सको, येने बोलवी नहीं सको प्रभुव, आ वात बहु महत्वनी चे समझवा जेवूच आउदारन, कि जाए अनुबव नथी त्याए जीव, घणी जग्या ए पोतानी मती कल्पना ए धर्म माने छे, कि आ धर्म, मती कल्पना ए पोते एम माने चेक आवो मने अनुबव चे, मती सक मां थी, आ सीकहो छे त्याँ सुधी ये अनेक प्रकारे कल्पना ए और थाए छे, ये बहु हो ये बदा महाराच येवु आ अग्नानीने भाव राग्द मा भाव 화ँ होए, देश ना भाव है, शुप भाव होए, असुप भाव होए, भयना भाव है, जुखूप्शां आ अनेक प्रकारना भाव जीवने थाए पड़ा भाव ओना तो महारा यह भाव जाने इपोतानु शरुप छे एवी एने द्रस्ती होए जैने आ द्रव्यसरुत नौ अभ्यास नती एने पूछवा जाओ कि आ त्यारते गुस्षो करें तो कौने करें तो मैं करें एमच केसे एनो करना रो पोते करता थाई जाये चे ने करता सब्द बूलवानी जरूर पड़ती ना थी आ कोने थाई आके तो मने थाई तो बगवान आत्मा ताने यह ना होए तो यह ना पाड़ थे ना एव नहीं आ मने थाई मारूच चे मुँँ करूच ने आटला वर्सो थी सूक ना खाऊ चो अग्वान आत्मा खाई पण सकतो नती बगवान आत्मा वीजा पर्ना कामो करीश पण सकतो नती विखल पड़विसरुत नो अभ्यास नती जरू यह ने तो बिल्कूल यह ख्याल पण निया पड़िया तो एम के उच्ए कए शम्म्याक प्रकारे श्वपर्न विवेक नहीं एतले के जेने अभ्यास चे एने इया तो लिधा छे के जेने थोड़ोपना अभ्यास चे जे जाने चे दर्मने ए मात्र माहीती रूपे जाने चे अनुबहु विना आनी आमनी अनुबहु शहीत नी मानने ता न थी एटले जे भाव करेचे ए भावनी साथे एक रूपता करेचे आ पुदगल एवों सरीर एनी साथे एने एकत्व चे एवो अध्यास आये छे अने पोताना आत्मा माथी ए भाहर निकलेव छे एटले जे एकला प्रकार ए भाव थे शके ए बदा प्रकारना भाव मां पोते अहम भाव करेचे अहम कार मैं प्रवर्ते छे को पोते हूं आ चे, हूं आ चूं, हूं, आ चूं रागी, छूं, रगुदेसी, छूं, आ्ञाग, आ सुब भाव ते महाररों छे, अनि एन रागी-जेसी थाए छे, त Depending वेदों ऑग्नान्मा अगनानी नी बाद लिदी। हवे आगऴए यहां क्याचे। के जञानी ने तो सम्यक प्रकारे स्व परना विवेक वडे बिन आत्मानी ख्याती अत्यंत उदेपामी होदी। पेला ने तो अत्यांत अस्त थाई गे यती आत्मानी प्रसिद्धी अत्यांत अस्त अती अग्णानी ने तो अहिया तो नानी निवाद छे तो ग्णानी ने तो एवो विवेक वर्ते छे स्व औने पर्णों के आत्मा नी ख्याती प्रसिद्धी एने तो अत्यांत उदेमा छे आ आत्मा पूतानू स्वरुप एने तो अत्तिंद्रिये पणे अनुभव्यु छे एटले स्व औने पर्णों एने विवेक छे स्व थी विजू बदू जुदू बिन एब दू पर छे आ विकारी भाव विभाव भाव शुद भासुबभाव ए बदा पण महाराती जुदा एफ पर छे औने एना ती जुदो हूं आर हो आँ आ हूं एम पोताने जारे ध्यानमा न थी त्यारे पन एनी प्रशिद्धी पोत पोता ना स्वरुपने अनूभवि रहो छे पोतानू स्वरुप जे छे एना तरफ एनू लक्स जाये छे निर्वीकल्प ठ्याननी दसा जाये दकितली अलोकिक आनन थाये छे पोताना स्वरुपमाँ एक रूपता करी लै छे त। द्वयत होतो नई एगोत दसा ये, पन एवू नती अने ए बहरमा आयो छे त्यारे पन एनू लक्स आत्मा तरफ रह छे एनी द्रस्टी आत्मा तरफ रह छे पोते कोण छे एनू भान छे एटले आत्मा तोथ कोई समय एने विथ्राय एम बंतूज नती पोते आत्मा छे पोताने केवी रिते पोते बुले पोते पोता ने क्या थी भूले, पोता नो अनुबोवे न थाई चुक्यों छे, पोते पोता ने केविरी ते भूले इटले, सम्यक प्रकारे स्वपर्ना विवेक वडे बिन आत्मानी ख्याती अत्यंत उदय पामी होवा थी ग्नान में भाव जो होए छे, के वो ग्नान होए? के हूँ बिजाती जुदो छुँ ए भाव एमा सब्दो नी जरूर नती गुजराती मा होए, हिंदी मा होए के, मराठी मा होए, गमे ते बासा मा होए, प्रनस बदाती जुदो भगवान आत्मा होँ छुँ ए भाव पोते विजाती बिन जुदो छे ए भेदग्नान सतत होय छे अनि एवा भेदग्नानने कारणे जे कहीं विजू बदू छे ते हुँ मात्र जानू छू देखू छू मात्र ए मारा ग्नानमा मने जणाये छे एवो ए ग्नानमे भाव बिजू बदू मने मारा ग्नानमा ग्ने तरीके जणाये छे एवो ग्नानमे भाव केम के पूते भगवान आत्मा ग्नान सभावी अने बीजू बदू एना थी जुदू पर छे एवो विवेक छे एटले पर ने ए मात्रल उताना ग्नान मा जाने छे का आ बीजू बदू मने जानाए छे एनो एक नाता द्रस्टा थाये छे एनो करता भोगता नति थोतं एनी साथे जूडातो नति एकले एक नान में भावावेज छे एकले एवा गनान में भावा जे पर जितले एवा बेद ने लिदे एवा भेद ग्णानने लिधे, स्व पर्ना भेद रूप विग्णानने लिधे, ग्णान मात्र एवा पोतामा सुनी विष्ट, एटले सम्यक प्रकारे स्थित, सु निविष्ट, सु एटले सम्यक प्रकारे, निविष्ट एटले त्यां रहो छे, स्थित धर्ज, सु निविष स्व पर्ना भेद विग्णानने लिधे ग्नान मात्र केवा पोतामा सम्यक प्रकारे स्थित थे लो क्या स्थित थे हो छे? पोतामा स्थित थे हो छे अग्नानी पर साथे एकत्व करतो होतो अने ए पोताना स्वरुप्थी ब्रष्ट थे ने बाहरमा चाले गए होतो जारे आतो पोते पोताना ग्नान सभावी भगवान आत्मामा स्थित थे हो छे एकले ग्नान मात्र एवा पोतामा सु निविस्ट सम्यक प्रकारे स्थित थेलो अने पर एवा रागद्वेश्थी प्रथक भुत पणाने एकले के बिन पणाने लिदे पिला रागद्वेश्थ ना भाव छे अन्य भाव विकारी भाव असुद्ध भाव ये बदा पर छे एवा पर एवा रागद्वेश्थी पोते भिन्ता अनुबवे छे एने लिदे निजरस्तीज जेने अहंकार निव्रुत थे हो छे पिला अग्नानी ने तो रागद्वेश्थ साथे एक थाई अने अहंकार प्रवत्तो होतो के हुँँ आ रागई हुँँ आ द्वेश्थी एने बदले या अग्नानी छे एने तो रागद्वेश्थी भिन्पणु छे एटले एने तो पोतानों जेवू स्वरुप छे तेव स्वरूप थीज निजरस्थीज एने अहंकार परस्वरूप थीज निवरुद थेओ छे पोते राग द्वेश्थी जुदो छे भिन चे और पोते जेवा स्वरूप थेवा श्वरूप पणे रहो छे एना सबंदी नो पोताने हकार छे अंदरमा के आ हूं छूं एकले पर्णो अहंकार नती पर्ण अहंकार थी ए निवरुत थे हो छे एवो पोते खरेखर केवल जानेच छे एकले मात्र ग्णानज करे छे रागी अने द्वेशी ठतो नती और्थांत राग अने द्वेश करतो नती तेथी ग्णान मैं भाव ने लिदे पर एवा राग द्वेश रूप नहीं करतो थको भावकर्मो ने करतो नती पोताने एवा भावे नथी करतो, रागविश ना भावे पोताने करतो नथी, माटे एने भाव कर्म बंदाता नथी एम यहां ग्नानी औने अग्नानी नी वाद करी, एटले मुल गाथा मा जे वाद केवा मा आवी, कि अग्नानी ने अग्नान में भाव छे, ते थी तेने भाव कर्म छे, ये भाव कर्म ने करे छे, औने ग्नानी ने तो ग्नान में भाव छे, ते थी ग्नानी एवा भाव कर्म न करतो नथी। हवे, आपड़े यहनों भावार्थ लेए, भावार्थ माहें यहां कहाएछे, कि आ आत्माने क्रुधादिक, मुहनिय कर्मनी प्रप्रुतिनों अर्थांत राग द्वेशनों उदे आवतां, उताना उप्योग मां तेनो राग द्वेश रूप मलिन स्वाद आवेचे, आ आत्माने मुहनिय कर्मनी प्रक्रुतिनों अर्थांत राग द्वेशनों, मुहनिय कर्मनी प्रक्रुति, चारीत्र मुहनियनी प्रक्रुति शेन, ए राग ने द्वेशना भाव, क्रुद मान माया लोब, अने नव प्रकार ना नो कसायो, एम एवा भाव, एवा भाव, एवदेमा आवता, एना तरफ एनू लक्स रहे छे, अने एनो एने स्वाद आवे छे, राग द्वेशना स्वाद ने ए अनुबवे छे, इतले एवो ए रागी द्वेश्री थाये छे, आ आत्माने क्रोधादिक, लेक्रोध मान माया लोब बदु आवी जाए, क्रोधादिक मोहनीय कर्मनी प्रक्तुतिनों उदे आवता, पोताना उप्योग मा तेनो राग द्वेश्रूप मलिन स्वाद आवे छे, अग्नानीने स्वापर्णू भेद्ग्ना नई ववाती, ते एम माने छे, क्या राग द्वेश्रूप मलिन उप्योग छे, तेज मारू स्वरूप छे, जहां लक्स जाये छे एने पोतानू सरुप माने छे राग दवेस रूप उप्योग थेयो छे एज पोतानू सरुप छे तेज हुँ छुँ आवी मिध्या माने ता एने होये छे ग्नानी क्यारेक खषणिक राग एने आवे के क्यारेक कुई वकत दवेस नो भाव थेवो एतो पने एने पोताती जुदो माने छे जुदो जाने छे ने पोते कौन छे एतो सतत पोताने जेवուँ अनुभवमा आयूं छे एवूँझ रहे छे एमाए केई फेरभार थतो नती ग्नानी ने क्यार एक सुब्भाव आवे तो एथी करी ने पोता नू जे सुद्ध स्वरूप छे एनी इंदर एने सुब्भाव नी बेढ सेल रूप पे पोतानू सुरूप जणाये एम बणतु नती। सम्यक दस्ती इग्नानी ने एक वकत पोतानों सरुप जणायू छे तो पची एम नसी थतू के जारे सुब्बाव आवे त्यारे सुब्बाव पन बेगो पोतानों छे सुद्धतों छे पन साथे सुब्बपन छे युँँ न थाये कैम न थाये वो तमने समझन पाड़ू बहुस सवसा विचार करवा जी वाद छे प्रफू कि इटली क्वस्ति येवी छे कि आपने येना वपर विचार नसी करता ये टली नसी समझाती बहुस येलाई थी समझाय छे, एनि खबर नाथी के बोते राजकुमार छे एनि खबर नथी अवे ये जारे मोटो ठाये छे ऊक्त बहल आताये शेने केवा Mr.gelshaynatam आ राज तारू छे तारा पिता नूं राज छे ने Centaurus-चत्र अछ तु राजकुमार छो औि यहा्वर साय कंडेनाना में पासे नूं राज छे इए मारा पिता नू ... पितानु नाम एने केवाम आवे, कि आ राजा इतारा पिता आवाद ज्यारे करवामावी, हवे एने एम पची रहसे, कि उन थोड़ो भील पण छू, थोड़ो राजकुमार पण छू, एवु बेपणूरे, समझ वाजेवी बाच्चे, कि एने एम केवामावे, एने एनु ख् खरो, एम, एवु आ पाड़े, एवु क्यारे बने ने, एवी रिते, जेने सम्यक दर्शन थयू छेन, पोताना सुद्ध स्वरूपन अनुबव थयू छे, एने पची आपड़े एम केवे, कि तमने सुबभाव पन तमारो थोड़ो खरो, तमारो सुद्ध भाव छे, तमने जेवु स्वरूप छे, एमा सुबवपन खरो, भेगू, तो ए माने, कोई काले माने नी, पोतानू सुद्ध स्वरूप जाने पची थी, एनी इंदर मलिंताने उमेर तोज नथी, एकले ग्नानी नी द्रस्टी तो एवी छे, पन जेने आनो अनुभवज नथी, एने बिचा जान दसामा स्वपर्णू भेद्ना नई होवा थी, ए रागदूस नी जे मलिंता आजे छे, ए रुपे एनो उप्योग मलिं थयो छे, मलिंता कहीं अंदर द्रव्य मा तो व्यापी नथी, एवा भाव थया छे, पन ए बदू परियाय मा चे क्षनिक छे, पन उप्योग ए व मात्र एने ग्नेई तरीके ग्नान करवू जोई है, पने उप्योग रुपे पोते पोताने माने छे, जे वू लक्स थयो छे, जे आजा द्रश्टी गई छे, जे भाव थयो छे, ए भाव रुपे हो पोते थाई जाये छे, एम ए राग विश्मा अहंकार बुद्द्धी करतो अग्नानी उताने रागी द्रिश्टी करे छे, ते थी ते करमों ने करे छे, भाव कर्म करे छे, आ प्रमाने अग्नान में भाव थी कर्म बंद थाये छे, पंडिक जे बहु सरस्रीते बात समझा वी छे, जनानी नी वात गनान होवा थी, ते एम जाने छे के गनान मात्र सुद्ध उप्योग छे, तेज मारू सवरूप छे। जे वू अनुभविवतु ने एवू एने ज पोता नुँ सरुप माने छे लाकी वर्तमान परियायमा जे कई बिजू छे ए पोता थी जुदू छे पोता ना सरुप थी बिन्द छे ए पोता थी जुदू बिन्द छे एवो एने विवेक वर्ते छे पोते मनुषनी परियायमा छे एथी सु थाई गवु पोते भील छे बील ना कपड़ा पेर्या छे जंगल मा रह छे एथी सु थाई गवु ख्याल आवग राजकुमार छे तो पजी राजकुमार जमाने पजी अर्दो भील थतो नथी एवी रिते जेने पूताना स्वरुपन अनुबव थयो छे एवो गणान मात्र सुद्धु प्योग छे तेज मारू स्वरुप छे वर्त्मान परियाये मारी मनुष्य नी छे तो हूँ ये हूँ नती, मारू स्वरुप तो सुद्ध उप्योग रुपे जे छे, तेज मारू स्वरुप छे, ग्नान मात्र सुद्ध उप्योग छे, तेज मारू स्वरुप छे, तेज हूँ छूँ, राग द्वेश छे, ते कर्मनों रस छे, मारू स्वरुप नती, क्या रेक एने र यह कहीं मारू सरूप नती एक्षणिक छे परियाए मा छे अने ए समय एवी परियाए थवानी छे तो थाई छे ए वकते उपादान असुद्ध छे ए वकते चारित्र नो पुरुषात नभलो छे तो एवो रागनो भाव मुनीने पन क्या रेक आवी जाए शुब भाव आवे मुठीयों ने सुभभाव आवे छे उखले एल आ शांस्त्रों लखाये छे ये तो पोतानों सुभभाव छे अने शास्त्र नी रतना तो पुदगल छे ने पुदगल नी रतना करना रो कोण पुदगल पोतेज छे मुनिने तो आम होए छे एक एम नती मानता के शास्त्र नी रतना थाये चे ते धर्मनों काम चे ने एवी उंदी मानने ता मुनी ने होती नती मुनी ने तो ए वकते एम थाये चे के आ सुबभाव आवयो इस सुबभाव मां जेटलो समय एटक्यो ए मारा पुर्शार्थ नी नबढाई चे ता कि जे सास्तर लखाये उंँ एनी रचना थाये ये तो बदी पुदगले करी चे अक्सर तो पुदगल चे अनी ए परियाये एक ना कारणे थाये ये पुदगल नी परियाये चे एम ग्णानीना भाव होएजे इतले कई फरतमान परियाय साथ है कई एक रुपता करे एम ग्णानीने होएज नहीं आ हुँ मनुष्य चून आ हुँ रमेश चून एवी ग्णानीने बुद्धी ठाये ज नहीं ग्णानी तो पोते पोताना स्वरुप नेज पोतानों माने पोते ए रुपेज छे इटले यहां कहे छे के ग्णान मात्र सुद्धु प्योग छे तेज मारू स्वरुप छे तेज हुँँ छू अने ग्यारेक एवो राग के द्वेशनों भावक राज ग्यारेक थेवो छे तो एना ती पोते भिन छे राग द्वेश छे ते कर्मनों रस छे मारू स्वरूप नथी आम राग द्रिशमा अहम बुद्धी नहीं करतो ग्नानी, पोताने रागी द्वेशी नहीं करतो नथी, केवल ग्नाताज कहे छे, तो आ छे पोतानु शरूप्त आ छे, तो ए शिवाए विजू बदू छे, ए बदू ग्नेई मात्र छे, एले एमा एमा क्या है एने अहंकार ठा अहं बुद्य थाये पोतापणु थाये ्येम बनतूज नती कोई पन भाव मा अन hosts नती युद्य अन्य भाव मा झ्नानी ने पोतापणू हत्थुज नती युह मा हम बुद्य थति नती का आह हुँ आमारोबव यहिम थत्थुज नती पोते तो ग्णान मात्र सुद्धु प्योग छे एनेज पोतानू सरुप माने छे ते ती ते कर्मने करतो नती भाव कर्म एमने बंधाता नती आ प्रमाने ग्णान में भाव थी कर्म बंध थतो नती प्रवात जे करिया ती के जड़ कर्म नी बात आपने अगाउ करी गया ची जड़ कर्म नो करता तो पुदगण छे अग्ंräge ये जड़ कर्म बंधाय चे त्यारे अग्नानी ना इँ राग दवेश ना भाव चे एमा निमित कारण उखे अग्नानी इँ राग दवेश नो करता चे अग्नानी राग दवेश ना भाव नो करता नती इटले एने कर्म वंदद chaotic हवे आ गाथा उपर पुझ्य गुरुदेवे जे प्रवचन आपिंग छे ए प्रवचन ना अंसो आपणे प्रवचन रत्नाकर माथी लेए गाथा 157 उपर पुझ्य गुरुदेव कांजी शामीना प्रवचन माथी आपने गुण समझवानूँ छे ए लेए प्रवचन रत्नाकर भाग पांच मो इमा पाना नंबर बस्सो ने तेतरीस 233 पेला 232 ती आपणे वाद सरू करिये चल्ली लीटी 222 मापाना उपर चल्ली लीटी ती सरूवात करिये के आ टिका अनो पेलो पेरोग्राफ माँची यने गुरुदेव सरू करे चे क्या चे के सुक्ष्म वाद चे प्रवुद अनंत कालमा येने एटले जीवे निर्मल सरूवात अज करी चे के आ वात बहु महत्वनी चे अने सुक्ष्म चे स्थूल नती मात्र तमें माची याद राकी लो एवी वात नती एमा घणू उंदान चे तमारे अंदरमा उत्रवानी जरूर चे आ वात ना उंदानमा तमारे जवानी जरूर चे एकले ये सुक्ष्म बात कि अमां गणी गंबीरता वरी चे सुब अपने शम्जावाइसे आपने माटे गुरुदेव बहुर सेलू करी आपके असे आपना तो भग्य खुली गया कि आ बदू आपने प्राप्त थैू एमां गुरुदेव नी वाणी वतनाम्रुद प्रवचन गुरूदें पहला आप दिवात ने समझवा आ उद्यम Ahh लनेetin पहला है तरह सम्भ़aldo में töती या ऊदल खूब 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 उपकार करी नहीं बहुँ सहलू करी नाक्यु छे आउँ तत्व आपणने यहां घेल बेठा मले छे बहुँ अद्बुत वाद छे प्रभू अने ये वी उंदान बरी वाद छे टले गुरुदेव कह छे कि जो भाई आमा मात्र वांची गए वाद नहीं जहुँ पड़ द छे उंडाण मा गया वगर बदू नत्काम ुझे शुख्ष्म वाद छे प्रभू अनन्त काल मा जीवे निर्मल बेद गणान कर्यु नहीं आउछ शुख्ष्म वाद छे आमा उंडाण मा जवानी जरूर छे अननंत काळ वीतिऊ अहां विति अननंत काल जानतों नथी येवा अनुभवतों नथी येवा भेदग्नान नथी अनन्त काल मा जीवे निर्मळ भेदग्नान करिव नथी कलस 131 मा कयो छने के बेद विग्नान तह सिद्धा एकी लगे चना असईवा पावतों बद्धा बद्धा एकी लगे चना जे कोई आज सुधीमा मुक्ती पाम्या ते भेद विग्नान ती मुक्ती पाम्या छे गंबीर बाद छे जे मुक्ती पाम्या जे सिद्ध थया छे ये बदा भेद विग्नान थी मुक्ती पाम्या छे भेद ग्नान करीने मुक्ती पाम्या छे कोई दयादान ने वरत द्वारा मुक्ती नती पाम्या भेद ग्नान द्वारा मुक्ती पाम्या छे भ्यद ग्नान को नी वच्चे करवूंचे स्वण पर नी वच्चे ओनो भ्यद स्वण पर्नी वच्चे ओनो भ्यद जेने अनुभव मा नथी आयो ए अग्नानी छे वह ने गमे तेटलास आस्त्रों नो अभ्यास करेऊ होए एने अग्यारंगने नव पुर्वनु ग्नानों ते छतापण एने एवू भेद ग्नान नती थयू अने स्वने अनुभवव नती त्या सुधी ए बदू महाहीती रूप छे त्या सुधी ए बदू ग्नान महाहीती जे कोई आज सुधी महां मुक्ती पामया ते भेद ग्नक विग्नान थी पामया छे। रागती पोतानुं चैतन स्वरुप बिन्न छे एवा भेद ग्नान थी मुक्ती पामया छे। वीजा बदाथि थितोपोते जुदौ छे। एलिने समझाया । पन जे एना भाव छे, विजा बदाति तो पोते जुदो छे, एतो एने समझाए छे, पन जे एना भाव छे, जे वर्तमान मा एने भाव थाय छे, सुभा सुभ भाव, एना थी पन आज चेतन बगवान आत्मा जुदो छे, एम भेद्गनान थवाति ए मुक्ति पामे छे, अने जे बंदाया छे ते बेद्ग्नान ना भाव थीज बंदाया छे बेद्ग्नान न थी एकले एमने कर्म बंदन छे अने आ संसार परियाये छे चार गतिमा प्रमण थाये छे पोते सुद्ध ग्नायक भाव रूप चिदानन्द मैं आत्मा पोते कोण छे सुद्ध ग्नायक भाव रूप चिदानन्द मैं आत्मा अने बिजी तरप सुँँछे ते राग जे पर रूप मलीन दुख रूप विभाव एक तरप सुद्ध ग्नायक भाव रूप चिदानंद में आत्मा अने विजी तरप राग पर रूप मलीन दुख रूप विभाव एवे नी एकता बुद्धी थी बंदाया छे राग साथे नी एकत्व बुद्धी विभाव नी साथे एक रूप ता राग किता में बद्धू आवी जाए राग द्वेश बद्धू आवी जाए राग साथे राग के ओछे एक एना परिणाम के वािछे मलीन परिणाम रूप छे ये दुख रूप छे इस सुब भाव दुख रूप छे, जारे थाये चे त्यारे पण ये आकूलता करे चे, आत्म प्रदेशों नूँ कमपन थाये चे और ये दुख छे, और येना परिणाम रूपे पण ये दुखत छे, पुण्येनों बंद पड़े चे जे संयोगों सर जाये चे, ए संयोगों एने, एनी साथे एक रूपता करता, दुख देना राज छे, पाकि शुख ने सांती तो पोता ना फ्रूप माती आवे, शुख ने सांती कोई संयोगों आपी सकता ज न थी, कोई संयोगों मा ये वी ताकात न थी, कर्वना उदे रूप जे संयोगों छे, कोई मा ये वी ता पर्रूप मलीन दुख रूप विभाव अने बगवान आत्मा सुद्ध ग्नायक भाव चिदानंद ए बन्ने नी वच्चे एक सहांद छे एक भेद रेखा छे औने त्यांती एने ग्नान द्वारा इब बन्ने ने जुदा पाड़वाना छे आ बगवान आत्मा सुद्ध औने आ राग इब एनी वच्चे एक बन्ने ने जोडती एक रेखा छे इसुक्ष्म रेखा छे त्यां एने ग्नान रूपी छिनी पटकवानी छे औने बन्ने ने जुदा पाड़वाना छे भगवान आत्मा ने राग इब एकता ने लिदे जीवने चार गती मां संसार मां ब्रमन थाए छे तो एवू ए भेदग्नान जे करे छे ए मुक्तिने बामे छे पान नबर 233 सुपर यहां 30 पेरेग्राफ मां गुर्देव समझावे छे के दुनिया मां बिजे क्याए मार्ग नी आवी बात छे नहीं कया मार्ग नी मुक्ष ना मार्ग नी मुक्तिना मार्ग नी आवी बात विजे क्याए छे ज नहीं आ समय सार छे ते अल सरीरी थवानू सास्त्र छे इस सिद्ध दिशा प्रकट करवानू सास्त्र छे प्रभू दुनिया मा आवी बात विजे क्याए मुर्षे नहीं द्रव्यानु व्योग नो सर्वस्रेष्ट ग्रंत छे अने एमा अम्रुत्यन्दराचारे भगवान नी या बरत्क्रित्रने विशे लखायी दी सरोत्तम टिका छे सास्त्र अपन अद्भुत् टिका पण यवी अद्भुत् अने समझावनारा पण इवा उज्युगुरदेव कांजी शामे कहाछे कि अग्नानीने सम्यक प्रकारे तत्वोनी बिन्नतानो उपदेश मडेव न थी सम्यक प्रकारे तत्वों नी भिन्दता तत्व नो निल्णे थवो कया तत्व नव तत्वनी वाद छे एमा एक जीव तत्व छे एक जीव तत्व थी बिजाब आकी ना आठे तत्व जुदा छे भिन्द छे तो एनी साथे पिला पुन्य पापना भाव आस्रव छे ये आस्रव तत्व ने जोड़ी देए एक एम चाले तो तो पजी नव तत्व नव तत्व रुपे रहसेज नहीं अग्नानी ने ए तत्व नी बिन्तानों साचो सम्यक उपदेश ने प्राप्त नती थयो एटले अजी येने इरागना भाव जे छे शुब भाव छे एनी साथे येने जुडान थाये छे जीव तत्व छे और आणी आास्रव तत्व छे और बिन्य प्रकारह लेए इस पुण्य ने पाप्प तो आ तत्व आछिए शुब राग छे शुब भाव छे ये शुब राग ग्व्म इस साथ है ये भेधू आत्तव तत्व आने जीव तत्व 2 1 क्या थी नहीं विच्टे के राग औने आत्मा एवे एक रूप ना होयें जो आस्रव छे राग छे औने आत्मा जीवने एक रूप ता होई सके जश नहीं अग्नानी ने आ वात ने खबर न थी शुरु दे या यह वात करेचे कि अग्णानीने सम्यक प्रकारे तत्वोनी बिन्नतानो उपदेश मलेव नथी, कदाचीत मलेव तो तेने सम्यक प्रकारे स्वपर्नी जुदाईनू ग्णान करिव नथी, एना उपर एने विचार करिव नथी, एना उपर एने मनन मन्तन चिंत्वन करिव नथी, एनी एने द् परता करी अने पच्छी एवो अनुबव करवानों एने पुर्षार्थ करवा न थी। सम्यक प्रकारे स्वपर्नी जुदाईनू ज़णान कर्यू न थी। सम्यक प्रकारे एकले अनुबव सईत। जानिवेती सो थे यूम, आहीती रूपे जानवा थी कई धर्म न थी तही जतो रागनी क्रिया अने सभावनी क्रिया बे बिन न छे एउन सुद्ध चैत्न ना लक्षे राग थी बिन पड़ी ने बेद ग्नान करियू न थी करवानू आ आतुम, यहने बदले ए शुब भाव मां रोकाई गव, ए राग मां रोकाई गव रागनी क्रिया अने पोतानू जेवू सुद्ध स्वरूप छे, एवू सुद्ध स्वरूप एटले स्वव भाव स्वणो भाव के वो, एशुद्ध निर्मण भाव यहले रागनी क्रिया अने स्वव भावनी क्रिया एव भिन्धचे, वे वस्तु जुदी छे, एवू सुद्ध चैत्न ना लक्षे, रागती बिन्ध पड़ी ने भेदग्णान कर्यू नहीं, आवू भेदग्णान थाए को ना लक्षे? वो ताना लक्षे खाए, परती द्रश्टी करवा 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 द्रश्टी पेस्ट विए्युद्ध बने इसे चे कषाएं छेए बदाती यह पढ़ोपचे यह जुद्धा पढ़ोफचे तो चैतेनली सभावचे एनू लक्स करवचे यह पढ़चे खोण्छे चैतेनली सुद्ध पोतावनुई नू लक्स करशे तो बाकी विजू बदू जुदू एकले यहां सरस्रीत समझावी चे के राग नी क्रिया औने सभाव नी क्रिया बे बिन चे एवूं सुद्ध चैतिन ना लक्षे रागती बिन पड़ी ने भेद ग्नान करियू नती एवो आगनानी जो एवूं बेद ग्नान करे तो एने सम्यक दर्शन था है कुलांट खाई जाए वसे एक वकत अनुबव था है पची आखी दरस्थी फरी जाए चे पची दरस्थी फरी जाए चे एटले गुरुदेवियां समझावाचे कि आ प्रमाणे सभाव विभावनी बिन्नतानू भान नई होवा थी स्वपरना विवेकना अभावने कारणे मिध्याद्रस्टीने अनादी कालती आत्मानी प्रख्याती थै नती ख्याती थै नती अने एवी ख्याती अस्त थै गई छे अग्नानी जीवने बिन्न आत्मानी सुद्ध चैत्यन्नी प्रशिद्धी अत्यन्त आत्मी गई छे अर्थांती मोव भावडे अंध थरी गई वह थी टिकानो पेलो भाग यहां गुरुदेविया आरित आपड़ने यहां समझावाशे अने क्या छे जो आ माल माल वात छे आमा तो माल भरेलो छे भाई दिवादी देव भगवान दिनेश्वर देवनी आ वाणी छे अने थरी कुंदकुंदा अचारे देव स्रीमंदर भगवान पासे गया आता अने त्यांती आवी अने आस आसरो रज्या छे एकले आतो बगव आपने सहज रिते प्राप्त थे छे आपने वधुने वधु अनो स्वाध्या करिये अभ्यास करिये आने आत्मसात करिये तो आज नों स्वाध्या अपने आया सुदी राकिया छी है कांडर्सेशन मोट इस आन एवर्यों के नाव भी हर्ड अवे आजना स्वाध्या सबंदी आपना प्रश्ण अत्वा प्रति भाव होई तो आपने विचारिये प्रदिप्वाईर नों एक प्रश्ण में जानी ने जवाब नथी आगो क्रमबद परियाए सबंदी नों प्रश्ण छे पड़ मुँ राज वुच्छु कह जी थोडिक वात वीजी क्रमबद परियाए नी आजी आगलनी गाथामा पना आवानी छी वदी आवे अनि त्यां सुधी तमे पर जी येना वपर विचार कर सो अने क्रमबद परियाए विशे ये पुस्तक चे बने तो वाँची जसो पच्छी आपने एवात ने स्वाध्याय मा लई ये तो वदार थारू थाओ क्रमबद परियाए विशे मोटो चे बने थोड़ो वदार अभ्यास ते आपची आपने ये वात ने लई ये एटले मने ख्याल चे प्रदिब्बै तमें मने ख्याल से त्यां सुधी गुरू आरेमना स्वाध्याय पची ये आप्रश्ण करेलो अने एक तबक के मने अम आपने इतला मा नहीं पतावी है आधना स्वाध्याय सबंदी कोई प्रश्ण अथ्वा प्रतिबाव ना होए तो पची आपने सुख्धाम बोली येने स्वाध्याय पूरो करिये सुख्धाम अनंद सुचंत चही दिन रात रहे तद ध्यान मही पर शांति अनंद सुचर्ध़ मैजी प्रणभू पत्ति वार्ते शये तए छोआ मूँंपाध कर देते और से ते जिमेंद्रा जैंड रहाटा ने जैंद्रा प्रभू क्यों दर है चिंदर है जैंजीडिनेद्र जैंना जिल्णेद्र में म कोंतर चुक्त मैं इसे mashरे प्रण arriv श्रोडर्र. गईकाला में वाद राय करो पण पच्छी कई फोन लागयो नी इतले अत्यारे उपने फोन करूछु ओओ ओके ओके हूं करू अपने फोन के तमें करूछ ना करूछु ओके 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 बैसे थैंक करूछ करूछु भाया झाय? करूछु खिए थए ना वहा फोन करूछू पाया अषिवर लाओ Scटा रारी ओके हॉाट करूछु आई एंईक है ॉआ वहा थैंका मोदू एमें झालावश 속 जिएたunte